Hey guys welcome back to the channel Commerce Ki Duniya. Guys आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ बात करूंगा recording of transaction part two के अपने न्यू टॉपिक General Proper के बारे में। गाइस एज यू नो, पिछली वीडियोस में हमने सब्सिडी टॉपिक्स के सभी टॉपिक्स कवर किए हुए हैं। हमने आप सभी के साथ शेयर किया हुआ है sales book, purchase book, sales return book, purchase return book. और गाइस सब्सिडरी बुक का ये आज का हमारा लास्ट टॉपिक होगा। तो गाइस बस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटा सा सजेशन मैं दूंगा कि अगर आपने अभी तक सब्सिडरी बुक्स के पिछले टॉपिक्स नहीं कवर किए हैं तो जाइए पहले पिछले टॉपिक्स कवर कर लीजिए, क्योंकि जब तक हमारा पिछला टॉपिक कवर नहीं होगा तब तक हमें इस टॉपिक को समझने में काफ़ी समस्या आ सकती है। सो गाइस चलते हैं और शुरू करते हैं आज की वीडियो। और देखिए हमारा टॉपिक है General Proper. इसको आप जनरल जनरल भी कह सकते हैं। बेसिकली General Proper क्या होता है, जब पर्टिकुलर ट्रांजैक्शंस, अ, रिकॉर्ड कर दी जाती हैं, जैसे सेल्स बुक में ट्रांजैक्शंस जो सेल्स बुक से रिलेटेड है वो रिकॉर्ड कर दी, परचेज बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन परचेज बुक में रिकॉर्ड कर दी, सेल्स रिटर्न बुक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन सेल्स रिटर्न बुक में कर दी और परचेज रिटर्न से रिलेटेड ट्रांजैक्शन परचेज रिटर्न में रिकॉर्ड करने के बाद जब कुछ ट्रांजैक्शंस ऐसी बचती हैं जो उन सभी सब्सिडरी बुक से रिलेटेड नहीं होती हैं, तब वो सारी ट्रांजैक्शंस General Proper में रिकॉर्ड की जाती हैं। यानी ये कहना चाहिए एक मिसलिनियस बुक है जिसमें पर्टिकुलर जितनी भी सब्सिडरी बुक्स हैं उनसे रिलेटेड ट्रांजैक्शन को छोड़कर बाकी ट्रांजैक्शन यहाँ पर रिकॉर्ड कर दी जाती हैं। आइए बात करते हैं और देखते हैं क्या वाकई में ऐसा कुछ है। All those transactions which cannot be recorded in the subsidiary books are recorded in the general proper. जो ट्रांजैक्शन सब्सिडरी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं की जाती हैं वो General Proper में रिकॉर्ड की जाती हैं। और general proper is nothing but the same journal entries. और General Proper बिल्कुल सेम टू सेम किस तरह से है, जैसे जर्नल एंट्रीज होती हैं, ठीक है। ये following types of transactions are recorded in general proper. General proper में कुछ इस तरह की ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर एक पर बात करें हम तो opening entries, closing entries, rectifying entries, transfer entries, adjustment entries और मिसलिनियस एंट्रीज। ओपनिंग एंट्रीज का मतलब है यहाँ पर जब किसी भी फाइनेंशियल ईयर का जो ओपनिंग, जो क्लोजिंग बैलेंस है अगले साल हम स्टार्टिंग में लेकर के आते हैं, ब्रॉड फॉरवर्ड करते हैं, तो ये ओपनिंग एंट्री होती है और ओपनिंग एंट्री को हम हमेशा General Proper में, अ, रिकॉर्ड करते हैं। बात करें अगर क्लोजिंग एंट्री की, तो किसी भी फाइनेंशियल ईयर के लास्ट में जो बैलेंस बचता है उसको क्लोजिंग एंट्री में हम रिकॉर्ड करते हैं, तब ये General Proper में जाता है। रेक्टिफाइंग एंट्रीज, रेक्टिफाइंग एंट्रीज का मतलब हो गया जहाँ पर कुछ ट्रांजैक्शंस ऐसी हुई जिनको गलत अमाउंटेड कर दिया या कुछ भी किसी भी तरह से उनमें कोई भी, अ, मिस्टेक हुई है, जब वो ठीक की जाएंगी तो ये रेक्टिफाइंग एंट्रीज जो है General Proper में रिकॉर्ड की जाएंगी। बात करें अगर हम ट्रांसफ़र एंट्रीज की, तो ट्रांसफ़र एंट्रीज का मतलब ये है कि आपको जो है कोई एसेट ट्रांसफ़र हुई है, ठीक, या फिर आपकी आप जो हैं कोई भी अमाउंट किसी एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में अगर हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो भी यहाँ पर General Proper में एंट्री रिकॉर्ड की जाती है। बात करते हैं हम मिसलिनी एडजस्टमेंट एंट्रीज की, तो एडजस्टमेंट एंट्रीज में आपको outstanding, outstanding expenses, prepaid expenses, accrued commission, unearned commission, depreciation, interest allowed on capital, interest charge, drawings वगैरह, ये सब कहाँ पर आएंगी, ये सब एंट्रीज भी यहाँ General Proper में आएंगी, क्योंकि आपको पता ही है ये सारी एंट्री कहीं भी किसी भी सब्सिडरी बुक में नहीं आती हैं। अगर हम बात करें मिसलिनियस, अ, एंट्रीज की, तो मिसलिनियस एंट्रीज में जैसे प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स हो गया, प्रोविजन फॉर डिस्काउंट अलाउड हो गया, डिस्काउंट रिसीव्ड हो गया, और हमारा goods given by charity, charity वगैरह में, यानी ओवरऑल ये सब चीज़ें आपके General Proper में रिकॉर्ड की जाएंगी। सिंपली सी बात है, अगर आपको समझना है कि General Proper में क्या रिकॉर्ड होना है, तो भाई General Proper में रिकॉर्ड होना है जो एंट्री सब्सिडी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं हो सकती वो General Proper में रिकॉर्ड होंगी। सो गाइस ये था इंट्रो, छोटा सा इंट्रो जिसके थ्रू हमने बताया कि आपको General Proper क्या होता है, General Proper में कौन सी एंट्रीज रिकॉर्ड की जाती हैं। आने वाली वीडियो में आपको एक एग्जांपल के थ्रू हम बताएंगे कि General Proper में किस तरह से एंट्रीज को रिकॉर्ड किया जाता है। तो गाइस बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ, और अगर अब ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए, जिससे वो भी इस वीडियो का एंजॉय कर पाएँ, साथ ही साथ सब्सिडी बुक से सभी टॉपिक्स को क्लियर कर पाएँ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और गाइस अपनी फीडबैक इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। Thank you so much.